पाँच राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम जो राजनीतिक दल हैं, लगातार जनसभा कर रहे हैं, जनता के बीच पहुँच रहे हैं और किस तरीके से आने वाले समय में जनता के लिए काम करेंगे, उन तमाम मुद्दों पर जनता के बीच अपनी बातें रख रहे हैं। इसी क्रम में पंजाब से खबर निकलकर सामने आ रही है। बता दें आपको कि पंजाब विधानसभा चुनाव के मतदान से ठीक एक दिन पहले पार्टी के नेता Shatrughan Sinha ने कांग्रेस के लिए नई मुसीबत खड़ी कर दी है। पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी के भैया वाले बयान पर मचे घमासान के बीच Shatrughan Sinha ने कहा कि चन्नी एक सार्वजनिक हस्ती हैं और उनको पता होना चाहिए कि उन्हें खुद को किस तरह रखना है। बात की जाए तो मामले को लेकर Shatrughan Sinha ने ट्वीट पर लिखा है, हालाँकि पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी पहले ही अपनी बात कह चुके हैं और प्रियंका गांधी इसका समर्थन कर चुकी हैं, लेकिन फिर भी सार्वजनिक हस्ती होने के नाते हमारे मित्र चन्नी, जो वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं, को पता होना चाहिए कि खुद को कैसे रखना है। सार्वजनिक हस्तियों को अपने शब्दों को चुनते हुए भाषा पर ध्यान देना चाहिए। एक बिहारी बाबू होने के नाते इसने मुझे न केवल परेशान किया है, बल्कि अन्य राज्यों यूपी, बिहार और दिल्ली के कई लोगों को भी आहत किया है। जय हिंद। दरअसल पिछले दिनों पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी का एक वीडियो वायरल हुआ था। CM Channi रोपड़ में युवा कांग्रेस नेता बरिंदर सिंह ढिल्लों के समर्थन में चुनावी सभा को संबोधित करने पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने कहा था कि हम सभी पंजाबियों को एकजुट करें और बिहार, यूपी और दिल्ली के भैया को पंजाब में प्रवेश न करने दें। इस दौरान कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रियंका गांधी CM Channi के साथ मंच पर मौजूद थी। वायरल वीडियो में प्रियंका गांधी भी चन्नी के बयान का समर्थन करते दिखी थी। भारी फजीहत के बाद पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने अपनी सफाई में कहा था कि उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। ऐसे में जहाँ कांग्रेस चन्नी के बयान के बाद डैमेज कंट्रोल में लगी है, वहीं 20 फरवरी को होने वाले मतदान से ठीक एक दिन पहले Shatrughan Sinha का बयान कांग्रेस को नुकसान पहुँचा सकता है। First Bihar news desk, Patna.